Hello guys, welcome back. तो आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे four by three D C valve और four by three direction control valve. दोस्तों, अगर आपने four by two D C valve का लेक्चर नहीं देखा है तो प्लीज़ पहले उसे देख लें, क्योंकि मैंने उसमें सर्किट डायग्राम का यूज करके उसे अच्छे से बताया है। और अभी जो बताने वाला हूँ four by three D C valve, ये बिल्कुल उससे मिलता जुलता है, बस थोड़ा सा डिफरेंस है। प्लीज़ आप उसे पहले देख लें, मैं ऊपर आई बटन में आपको उसका लिंक दे दूंगा। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं four by three direction control valve. इसे हम लोग four way three position direction control valve भी कहते हैं, जिसमें फोर वे का मतलब हुआ फोर पोर्ट्स ए, बी, पी और आर, और थ्री पोजीशंस का मतलब हुआ हमें इस वाल्व में थ्री पोजीशंस मिलेंगे, normal position, actuated position and closed position, जिसमें कि normal and actuated position four by two D C valve के नॉर्मल Actuated Position से बिल्कुल मिलता है। आप यहाँ देख सकते हैं नॉर्मल पोजीशन में हमारे फ्लूइड का डायरेक्शन पी टू ए है, यानी पंप टू actuator, और उसके अलावे बी टू आर है। तो गाइज मैं आपको फिर से यहाँ बता दूँ, पोर्ट ए और पोर्ट बी actuator को कनेक्ट करता है। पोर्ट पी का मतलब पंप से आता हुआ फ्लूइड जिस पोर्ट में जाएगा वो हुआ पोर्ट पी, और पोर्ट आर हुआ जो कि reservoir को कनेक्ट करेगा। Actuated Position की अगर बात करें तो Actuated Position में फ्लूइड का डायरेक्शन पी टू बी है, यानी पंप टू actuator. Actuator में जो पोर्ट बी मौजूद है वहाँ जा रहा है फ्लूइड, उसके बाद पोर्ट ए टू आर है, यानी actuator से reservoir. क्लोज पोजीशन की अगर बात करें तो यहाँ आप देख सकते हैं कि सारे पोर्ट के रास्ते बंद हैं, किसी भी पोर्ट से अगर फ्लूइड जाए तो आगे रास्ता बंद है। और इस कंडीशन में क्या होता है कि हमारा प्रेशराइज्ड ऑयल जो होता है वो फिर से रिटर्न हो जाता है reservoir में प्रेशर रिलीफ वाल्व के थ्रू। गाइज अगर हम बात करें इसके एप्लीकेशन की, इसे हम लोग जनरली दो काम के लिए यूज करते हैं। पहला कि अचानक अगर actuator को बंद करना हो तो immediate closing of movement of actuator, और दूसरा कि डंपर ट्रॉली में लोड को लिफ्ट करने में या फिर नीचे करने में। इसे हम लोग इंचिंग ऑपरेशन भी कहते हैं। तो गाइज अब बात करते हैं इसके सिंबल की। वन है हमारा नॉर्मल पोजीशन, टू है Actuated Position, और जो थ्री है मिडिल में वो है Closed Position. आप देख सकते हैं कि नॉर्मल पोजीशन में हमने पंप टू actuator जाता हुआ फ्लूइड का डायरेक्शन को शो करने के लिए स्ट्रेट एरो का यूज किया है, ठीक है, जो कि अपवर्ड है। और जब actuator से reservoir आ रहा है तो उसका डायरेक्शन डाउनवर्ड यूज किया है। और Actuated Position में हमने इंक्लाइंड एरो का यूज किया है। पंप टू actuator जाते हुए फ्लूइड को हमने पी टू बी एरो से रिप्रेजेंट किया है, और actuator से reservoir आता हुआ फ्लूइड को हमने ए टू आर से रिप्रेजेंट किया है। सो गाइज ये था हमारा four by three direction control valve. उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट रह गया है तो आप प्लीज़ कमेंट करें, मैं उसे ज़रूर क्लियर करूँगा। दोस्तों आप हमें बता सकते हैं आपको और कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं, मैं ज़रूर इसे कंसिडर करूँगा। दोस्तों ऐसे ही Conecptual videos को देखने के लिए आप अपने ही चैनल bookworm को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।